इस वीडियो के अंत तक आपको इस पाठ से संबंधित संपूर्ण जानकारी व प्रश्नों के लिखित उत्तर मिलेंगे। नमस्कार सभी को, hindi_kalakendra में आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले इसको सब्सक्राइब करें व बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारी हिंदी की पुस्तक का पाठ 22, जिसका नाम है हाथी चल्लम चल्लम। ये देखो बच्चों, टीवी में या जू में हाथी तो आप सबने देखा ही होगा। कई बच्चों ने तो कभी हाथी पर सवारी भी करी होगी। हाथी के लंबी सूंड, लंबे लंबे दांत, भारी भरकम शरीर होता है। हाथी जब चलता है तो वह हिलता डुलता जाता है, जिससे उस पर बैठी सवारियां भी हिलती डुलती जाती हैं। लेकिन हाथी की सवारी करने में बड़ा मजा आता है। देखते हैं बच्चों, हमारी इस कविता में हाथी का वर्णन किस प्रकार किया गया है। हल्लम हल्लम होदा हाथी चल्लम चल्लम, हम बैठे हाथी पर हाथी हल्लम हल्लम। हाथी के ऊपर जैसे ही हम बैठे तो हाथी हिलता जा रहा है, तो हिलने को यहाँ पर हल्लम हल्लम बोला है। लंबी लंबी सूंड फटाफट फटर फटर। हाथी की सूंड कैसी थी? लंबी लंबी सूंड थी। लंबे लंबे दांत खटाखट खटर खटर, और हाथी के लंबे लंबे दो बाहर निकले हुए दांत थे। भारी भारी मूंड मटकता झम झम, हल्लम हल्लम होदा हाथी चल्लम चल्लम। पर्वत जैसी देह थुलथुली। देह का अर्थ है शरीर, तो हाथी का शरीर कैसा था? पर्वत की तरह विशाल, जैसे पर्वत बड़ा होता है वैसे ही हाथी का शरीर बहुत बड़ा होता है। और उसका शरीर कैसा था? थुलथुली। और उसकी देह कैसी थी? थुलथुली। थलल थलल हालर हालर देह हिले। जब वह चलता है तो उसकी देह हिलती है, यानी उसका शरीर हिलता है। जब हाथी चलता है तो उसका शरीर हिलता है। खंबे जैसे पांव धपाधप बढ़ते धम। तो जब हाथी चलता है तो उसका शरीर हिलता जाता है और उसके पांव कैसे थे? जैसे खंबा लंबा होता है वैसे ही हाथी के पांव खंबे की तरह लंबे लंबे धपाधप बढ़ते धम। हल्लम हल्लम होदा हाथी चल्लम चल्लम। हाथी जैसी नहीं सवारी अगड़ बगड़। लेकिन फिर भी हाथी के जैसी कोई सवारी नहीं है, यानी हाथी की सवारी सबसे अच्छी। अगड़ बगड़। पिलवान पुच्छन बैठा है बांधे पगड़। और हाथी के ऊपर पिलवान पुच्छन बैठा है, क्या किए हुए? पगड़ बांधे हुए, पगड़ी को बांधे हुए। बैठे बच्चे बीच सभी हम डग्गम डग्गम, और सारे बच्चे हम बीच में बैठे हुए हैं और कैसे कर रहे हैं? डग्गम डग्गम। हल्लम हल्लम होदा हाथी चल्लम चल्लम। दिन भर घूमेंगे हाथी पर हलर हलर, पूरे दिन हाथी पर हम घूमेंगे क्योंकि सब बच्चे एक साथ मिलकर हाथी की सवारी ले रहे हैं। हाथी दादा जरा नाच दो थलर थलर। तो हाथी दादा को बोल रहे हैं बच्चे कि हाथी दादा थोड़ा सा नाच भी दो। अरे नहीं हम गिर जाएंगे धम धम। जैसे कोई चीज गिरती है तो कैसे आवाज आती है? धम धम। तो वैसे ही अगर हाथी दादा नाचेंगे तो हम सब बच्चे भी गिर जाएंगे और आवाज आएगी धम धम। हल्लम हल्लम होदा हाथी चल्लम चल्लम। तो इस तरह बच्चों इस कविता में हाथी का वर्णन किया गया है। अब इस कविता के अभ्यास प्रश्नों को देखते हैं। हाथी मेरे साथी, बताओ तो जाने। तो बताओ हाथी के इन भागों के नाम क्या हैं? जैसे ये हाथी के ऊपर जो बैठता है, हाथी को जो चलाता है वो क्या कहलाता है? महावत। और इसने हाथ में क्या पकड़ा हुआ है हाथी को कंट्रोल करने के लिए? तो ये कहलाता है अंकुश। और ये लंबी सी सूंड, और ये खंबे जैसे हाथी के पैर, और ये हाथी के ऊपर क्या रखा हुआ है? काठी, जिसके अंदर बच्चे बैठे थे। ये हाथी के बड़े बड़े कान, और ये सबसे पीछे पूंछ। कौन कैसा, कविता पढ़कर बताओ। हाथी कैसा था? चलम चलम। सूंड फटाफट फटर फटर, लंबे लंबे दांत, लंबी लंबी सूंड, देह हिले जब हाथी चल्लम, पांव धपाधप बढ़ते धम, बच्चे बीच सभी हम डग्गम डग्गम। इस कविता को एक बार फिर से पढ़ें व समझें। हाथी का चित्र बनाकर उसमें रंग भरो। हाथी की सवारी करने का मौका मिले तो जरूर करें। सुझावों व सुधारों के लिए ईमेल करें। अगर हमारे वीडियो बन ही रहे हैं आपके फेवरेट, तो फिर क्यों ना करें इनको लाइक, सब्सक्राइब और रिकमेंड। हमें और बेहतर बनाने के लिए आप कर सकते हैं कमेंट। धन्यवाद।